हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गैंग्स, आपका स्वागत करते हैं हमारे चैनल IndiNews पर। IPL 2022 का पहला मैच चल रहा है चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच में। कोलकाता नाइट राइडर्स ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया और हमने फैसला किया है कि आपके लिए IPL का तीसरा मैच भी लेके आएंगे फैंटेसी 11 में। और ये जो तीसरा मैच है वो खेला जाएगा दो लाल टीमों के बीच में, यानी कि Royal Challengers Bangalore और Punjab Kings के बीच में। मैच खेला जाएगा कल यानी कि 27 मार्च को। मैच का मजा शाम को साढ़े सात बजे से ले सकते हो। मैच खेला जाएगा DY Patil sports academy में, जहां पे गेंदबाजों को बाउंस अच्छा मिलता हुआ दिखता है। साथ ही साथ जो एवरेज स्कोर है वो 160 से 170 के आसपास दिखता है, तो दोनों ही गेंदबाज और बल्लेबाज के लिए मौका बराबर का हो सकता है। लेकिन मौका तो आपके लिए भी रहता है कि आप हमारे इस सेगमेंट को देखते हुए अपना बेहतरीन फैंटेसी 11 बनाएं और जीते फैंटेसी गेम। तो उन नामों के ऊपर आप विचार कर लेते हैं, देख लेते हैं कौन से वो खिलाड़ी रहेंगे जो फैंटेसी 11 में आपको दिखेंगे। तो अगर बल्लेबाजों की बात करते हैं, तीन खिलाड़ी हमने यहाँ पे रखा है, Virat Kohli को, शिखर धवन को और साथ ही साथ फाफ डुप्लेसिस को। अगर हम बात करते हैं विकेट कीपर के बारे में, रखा है दिनेश कार्तिक को, क्यों इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं ऑलराउंडर्स के बारे में दोस्तों, तीन ऑलराउंडर्स आपको यहाँ दिखेंगे, लियम लिविंगस्टन, वनिंदु हसरंगा, राज बावा। एक और बड़ा नाम यहाँ पे नहीं है, क्यों उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन सबसे ज्यादा खिलाड़ी हमने रखा हुआ है हमारे गेंदबाजों में और उनमें आपको दिखेंगे ये चार खिलाड़ी, Harshal Patel, राहुल चहर, साथ ही साथ अर्शदीप सिंह और Mohammed Siraj. तो जो हमारा फैंटेसी 11 है इस मैच के लिए कुछ इस तरह से दिखता है। तीन रहेंगे बल्लेबाज, एक विकेट कीपर, तीन ही रहने वाले हैं ऑलराउंडर्स और साथ ही साथ सबसे ज़्यादा चार खिलाड़ी रहेंगे गेंदबाजों में। तो चलिए अब बात कर लेते हैं किस तरह से इनका प्रदर्शन दिखता है हाल ही में। Virat Kohli अपने फॉर्म में वापस आते हुए दिखे हैं, अच्छे लय में दिख रहे हैं, इनके ऊपर और जिम्मेदारी का, कप्तानी की जिम्मेदारी का बोझ नहीं रहेगा, तो ये हमारे रहेंगे पिक जरूर। शिखर धवन की अगर हम बात करते हैं, तीनों ही फॉर्मेट में खेलते हुए नहीं दिखाई देते, लेकिन फिर भी शिखर धवन अच्छे लय में दिखे थे जब भारत के लिए वाइट बॉल में खेलते हुए दिखे थे, तो ये भी हमारे पिक रहेंगे। फाफ डुप्लेसिस की क्या बात करें, 2021 में आपको पता ही है काफ़ी करीब थे ऑरेंज कैप जीतने के लिए, लेकिन फिर भी अच्छे फॉर्म में फिर से दिख सकते हैं, काफ़ी फिट भी दिख रहे हैं। वहीं पर अगर हम बात करते हैं विकेट कीपर के बारे में, हम चाह रहे थे कि हम जॉनी बेस्ट्रो को रखेंगे, लेकिन वो उपलब्ध नहीं है, जिसके चलते दिनेश कार्तिक के साथ जाना पड़ा। भले ही उनका जो प्रदर्शन है कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं रहा है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं अब ऑलराउंडर्स के बारे में, तो लियम लिविंगस्टन का सबसे ऊपर नाम रहना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि आपको तेज़ गति से खेलते हुए दिख सकते हैं, दूसरे तीसरे चौथे नंबर पे कहीं भी, भी खेलते हुए दिख सकते हैं और यहाँ तक कि गेंदबाजी के साथ भी इंग्लैंड के लिए काफ़ी अच्छा करते हुए दिखे हैं। और वैसा ही श्रीलंका के लिए बेहतरीन करते हुए दिखे हैं वनिंदु हसरंगा, पथुम निशंका जैसे कुछ खिलाड़ी ही हैं श्रीलंका के पास जो अच्छा करते हुए दिखते हैं और वनिंदु हसरंगा का नाम उनमें से एक है। तो वहीं पे राज बावा जो हाल ही में अंडर 19 वर्ल्ड कप जीतते हुए दिखे हैं और अच्छा प्रदर्शन किया था, काफ़ी ज़्यादा 250 से ज़्यादा रन बनाया था, तिरसठ का इनका एवरेज था और यहाँ तक कि 9 विकेट भी इनके नाम रहा था। तो ये युवा खिलाड़ी कुछ अलग बेहतरीन हमको दिखा सकता है। गेंदबाजों की अगर हम बात करते हैं, Harshal Patel आपको दिखेंगे सबसे पहले, क्योंकि पर्पल पटेल रहे हैं पिछले सीजन के 32 विकेटों के साथ और वैसा ही उम्मीद इस बार भी रहेगा। राहुल चहर की अगर हम बात करते हैं, ये खिलाड़ी साढ़े सात के कम, साढ़े सात से भी कम के इकोनॉमी के साथ 18 विकेट लेते हुए दिखे थे, तो वो प्रदर्शन और दिख सकता है बेहतर इस मैच में भी, तो इसीलिए आप इनको रखिएगा। अर्शदीप सिंह ऐसे एक खिलाड़ी जिनको रिटेन किया गया था क्योंकि इन्होंने काम ही ऐसा किया था, एक मैच में 5 विकेट भी रहा था, साथ ही साथ इन्होंने 14 विकेट भी झटके थे। भले थोड़ा सा महंगा रहते हैं लेकिन विकेटों के साथ आपको अंक ज़्यादा मिलता है, तो इनको रखना ज़रूरी बन जाता है। अगर हम बात करते हैं आखिरी खिलाड़ी के बारे में, तो ये खिलाड़ी के पास काफ़ी ज़्यादा अनुभव, भारत के लिए खेलते हुए दिखते हैं, खेलते हुए दिखते हैं हमको RCB के लिए लगातार, नाम है Mohammed Siraj. तो इनके पास अनुभव काफ़ी ज़्यादा, गेंदबाजी काफ़ी बेहतरीन, तो इनको रखना ज़रूरी बन जाता है। लेकिन ज़रूरी आपको वो भी देखना रहेगा कि किस तरह से आपको विकल्प को चुनना है, क्योंकि विकल्प में काफ़ी बड़े बड़े नाम दिखते हैं आपको, लेकिन हमने नहीं चुना है। क्यों नहीं चुना है इन बड़े खिलाड़ियों को, जहाँ पर नाम आता है मयंक अग्रवाल का, ग्लेन मैक्सवेल का, जॉश हेजलवुड, कगिसो रबाडा और यहाँ तक कि जॉनी बेस्ट्रो भी। तो आपको बता दूं कि जो आखिरी के 4 नाम हैं वो उपलब्ध नहीं है अपने नेशनल ड्यूटी के चलते, लेकिन मयंक अग्रवाल को हमने इसीलिए नहीं रखा क्योंकि इनका क्रेडिट भी ज़्यादा है, साथ ही साथ शिखर धवन के साथ इनको कंपेयर करते हुए एक खिलाड़ी को चुनना था, हमने चुना गब्बर को, लेकिन आप मयंक अग्रवाल के साथ भी जा सकते थे। लेकिन आपको जाना चाहिए कुछ ऐसे नामों के साथ जो आपके कप्तान और उपकप्तान रहे, जो आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट्स दिलाए। तो उपकप्तान में हमने चुना है लियम लिविंगस्टन को, क्योंकि लगातार अच्छा करते हुए दिख रहे हैं और दोनों ही गेंदबाजी बल्लेबाजी में आपको चॉइस दे देते हैं। साथ ही साथ कप्तान की अगर हम बात करते हैं, एक और ऑलराउंडर हो सकते हैं यहाँ पे, लेकिन हमने चुना है Virat Kohli को। और अब यहाँ पे आप सोच रहे होंगे Virat Kohli को क्यों, क्योंकि अच्छे लय में दिख रहे हैं दोस्तों। लेकिन अगर इन इस नाम के साथ आप जाना नहीं चाहते तो फाफ डुप्लेसिस को रख सकते हो या फिर वनिंदु हसरंका को भी चुन सकते हो आप। लेकिन आपको बता देता हूँ ये मैच काफ़ी टक्करदार होने वाली है, क्योंकि इनका हेड टू हेड भी कुछ ऐसा ही रहता है। लेकिन दोस्तों आपका क्या मानना है, इन दो लाल टीमों में से कौन सा लाल टीम जीतने वाला है? क्या RCB जीतेगा या फिर जीतेगा Punjab Kings? क्या है आपका कहना, बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ आप हमारे वीडियो को प्लीज़ कीजिएगा लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा उस बेल आइकन के साथ, क्योंकि लगातार IPL का जो मज़ा है उसको दुगना करने के लिए हम आएंगे ऐसे ही IndiNews Fantasy XI के साथ। फिलहाल के लिए मैं गैंग्स लेता हूं आपसे विदा। Good bye and enjoy the match of CSK and KKR.